जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 27 जनवरी का जो SSC GD का 1st Shift का जो एग्ज़ाम है उसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। पहला क्वेश्चन यहाँ पर किट्टी हॉक क्या है, ये किट्टी हॉक बताना है। तो एक ये लड़ाकू विमान है किट्टी हॉक। कौन सा? किट्टी हॉक एक लड़ाकू विमान माना जाता है। कौन एक लोह मिश्र धातु है? लोह मिश्र धातु पूछा गया है तो इनवार जो है एक लोह मिश्र धातु मानी जाती है। गर्भाशय की जांच एक प्रक्रिया है। तो आपका सही आंसर होगा 3 में भ्रूण के स्वास्थ्य की स्थिति के निर्धारण के लिए। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे पूछा गया कि कौन से मौर्य शासक भद्रबाहु के साथ श्रवण श्रवण बेलगोला गए थे? कौन गए थे वह मौर्य शासक आपके लिए बताना है। तो चंद्रगुप्त आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन था? पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन था ये पूछा गया है। तो आप सभी का सही आंसर है श्रीगुप्त। कौन थे? श्रीगुप्त आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? प्राकृता, प्राकृतिक रेडियो सक्रियता की खोज की थी किन्होंने? बेल्यूरल ने। बेल्यूरल आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, द्विपथ का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? द्विपथ का प्रयोग जो है शुद्धिकरण के लिए। किसके लिए? शुद्धिकरण के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, किस राज्य के कड़कनाथ चिकन को भौगोलिक संकेतांक टैग प्राप्त हुआ है, दिया गया है? तो आप सभी का सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आपका सही आंसर होगा। प्रकाश संश्लेषण के दौरान मुक्त होने वाली गैस कौन सी है? वह गैस आपके लिए बताना है तो ऑक्सीजन आपका सही आंसर होगा। दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे, कौन थे? तो आपका सही आंसर होगा। दिल्ली के पूछा है तो तुर्क आपका सही आंसर है। ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ बताना है। तो ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ होता है कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के घरों में प्रदूषण। ये क्वेश्चन थे अपने जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज़ आपके लिए इसी तरह का एनालिसिस लाते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेंगे। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।